तो डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो बीए 3rd सेमेस्टर के स्टूडेंट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, जिनका सब्जेक्ट एजुकेशन यानी shiksha shastra है, उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 3rd सेमेस्टर के एजुकेशन यानी shiksha shastra के पूरे के पूरे मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर के बारे में। इससे आपको कई सारे फायदे होंगे जो कि मैं आपको बेसिक बता दे रहा हूँ। सबसे पहले तो आपको पता चलेगा कि सोशोलॉजी का पेपर कैसा आएगा, ठीक है। दूसरी बात आपको पता चलेगा कि उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाएंगे। तीसरी बात आपको पता चलेगा कि ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन हैं वो मैं आपको बताऊंगा कि 2021 में भी आए, 22 में भी आए, 23 में भी आए, और इस बार जो आपकी परीक्षा लगी है आने वाले दिनों में 24, 25, 26 में, उसमें भी आएंगे। ये सब जानकारी आपको मिलेंगी, ठीक है। तो बिना देरी को वीडियो को शुरू करते हैं। और ख़ास बात यह है कि इस मॉडल पेपर में जितने प्रश्न दिए गए हैं इनका उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी जानकारी हम आपको दे देंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आ, आप देख लीजिए B.A सेकेंड ईयर, देखिए B.A सेकेंड ईयर यानी कि B.A द्वितीय वर्ष में ही आप B.A 3rd सेमेस्टर की परीक्षा देते हैं। तो उसे वर्ष आपका द्वितीय है, सेमेस्टर आपका थर्ड है, सब्जेक्ट आपका एजुकेशन है यानी कि shiksha shastra, और प्रश्न पत्र यहाँ पर पढ़ लीजिए। प्रश्न पत्र का नाम क्या है, तो प्रश्न पत्र का नाम है फिलोसफिकल, सोशोलॉजिकल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक्स, ठीक है, पर्सपेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन। ये प्रश्न पत्र का नाम, ये इसकी परीक्षा होने वाली है आपकी यूनिवर्सिटी में, तो ये भारत के सभी स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है जहाँ जहाँ पर इस प्रश्न पत्र की परीक्षा होने वाली है, ठीक है। 2 घंटे का समय मिलता ही है, पूर्णांक 75 नंबर का होता ही है। सबसे पहले आपको अति लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। 3 खंडों में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय, ठीक है। और पूरी दिशा निर्देश यहाँ पर दी जाएगी, तो उसको पढ़ लेना। तो सबसे पहले खंड आ आएंगे, यहाँ पर आपको अति लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इसमें पूरी दिशा निर्देश दी जाती है, कितने क्वेश्चन करना, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना, ये पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं पहले प्रश्न की ओर। अति लघुत्तरीय का पहला प्रश्न है कि शिक्षा क्या है। देखिए shiksha shastra क्वेश्चन है तो शिक्षा परिभाषा लिखिए, शिक्षा क्या है, शिक्षा का अर्थ लिखिए, ऐसे प्रश्न आएंगे। तो शिक्षा के बारे में लिखना जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो जो शिक्षा है वो किसी भी समाज में चलने वाली स्व उद्देशीय प्रक्रिया है, ठीक है। इसके माध्यम से समाज में रहने वाले व्यक्ति, वयस्क हो या फिर बच्चा हो, उसके स्किल्स हैं, ठीक है, स्किल्स कौशल है, ठीक है, स्वस्थ संबंधित चीज़ें हैं, ठीक है, और उसका ज्ञान है, वो सब चीज़ें इम्प्रूवमेंट होती हैं, ठीक है। तो शिक्षा एक पूरी की पूरी सामाजिक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से मतलब इसका जो उद्देश्य होता है वो होता है स्व उद्देश्य, मतलब कि सभी चीज़ों को लेकर चलना, यानी कि शिक्षा किसी भी समाज में चलने, सदैव चलने वाली स्व उद्देशीय सामाजिक प्रक्रिया है, ठीक। इस बात को ध्यान रखेंगे, जिसके अंतर्गत स्किल्स आ जाए, कौशल आ जाएगा आपका, स्वस्थ आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको शिक्षा के बाद शिक्षा अगर रहेगी, आपके पास नॉलेज रहेगा, तभी आप किसी भी चीज़ में अंदर तक जान पाएंगे, ठीक है। तो एक बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि दर्शन क्या है। दर्शन के बारे में बताना, जिसको इंग्लिश में फिलोसफी बोलते हैं। दर्शन यानी जिसको इंग्लिश में फिलोसफी बोलते हैं, इसका मतलब समझ लीजिए। फिलोसफी अर्थात दर्शन का शाब्दिक अर्थ का मतलब होता है ज्ञान अनुराग अथवा ज्ञान का प्रेम। इस दृष्टि से ज्ञान तथा सत्य की खोज करना तथा उसके वास्तविक स्वरूप यानी कि उसका असली रूप क्या है, उसका स्वरूप क्या है, उसको समझने की जो कला होती है, उसके समझने की जो आप लोगों के अंदर एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं, जो आपके अंदर स्किल्स होते हैं, कला टैलेंट होता है, उसको हम दर्शन कहते हैं। तथा किसी कार्य करने से पूर्व इस कला का प्रयोग करने वाले व्यक्ति को दार्शनिक की संज्ञा दी जाती है। यानी कि सिंपल भाषा में समझे तो फिलोसफी यानी कि दर्शन शास्त्र का शाब्दिक अर्थ है ज्ञान अनुराग अथवा ज्ञान का प्रेम। ज्ञान अनुराग अथवा ज्ञान का प्रेम, ठीक है, बस इस दृष्टि से यानी कि फिलोसफी की दृष्टि से, ज्ञान की दृष्टि से सत्य की खोज करना तथा उसके वास्तविक स्वरूप की समझने की जो कला होती है उसको दर्शन कहते हैं। बस सिंपल सी परिभाषा, बिल्कुल ओके, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे, ठीक है। फिलहाल हम आपको इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने आए, लेकिन फिर भी हम आपको आंसर थोड़ा बहुत बता दे रहे हैं ताकि आपको थोड़ी थोड़ी जानकारी होती रहे भी से, ठीक है। हम आपको इस वीडियो के माध्यम से वही सारे क्वेश्चन बताने वाले जो पिछले वर्षों में कई बार परीक्षा में क्वेश्चन पूछे गए हैं, इस बार आने की संभावना, ताकि आप उन प्रश्नों को अच्छे से उनका उत्तर तैयार करते रहें धीरे धीरे, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन, फिलोसफी और दर्शन में क्या अंतर है। देखिए ये क्वेश्चन ही मेरे हिसाब से गलत है, लेकिन आप दर्शन और मतलब कि दर्शन शास्त्र के बारे में पढ़ लेंगे, और दर्शन शास्त्र अलग चीज़ है और दर्शन अलग चीज़ है, इस बात को ध्यान रखेंगे। जिसमें से आपको दर्शन तैयार कर लेना है, जिसको इंग्लिश में फिलोसफी कहते हैं, जो कि मैंने परिभाषा आपको बताई थी, ठीक है। अगला कि वेदांत क्या है, यानी कि जो वेद हैं, वेदों से जुड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। तो कितने वेद हैं ये आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, बस सिंपल सा क्वेश्चन। उसके बाद भगवत गीता के बारे में लिख देना, जो कि आप लोग ने बहुत पहले से सुनते आ रहे हैं नाम, ठीक है। भगवत गीता क्या है इसके बारे में लिख देंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये क्वेश्चन पिछले वर्षों में लगातार रिपीटेड है, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आने वाले क्वेश्चन, आज तक क्वेश्चन है छूटे नहीं, तो इस बार हंड्रेड परसेंट फंसेंगे, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद भगवत गीता भी हंड्रेड परसेंट आने वाला क्वेश्चन है। आदर्शवाद क्या है, आदर्शवाद क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, मतलब कि आप परीक्षा के लिए अस्सी प्रतिशत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट नहीं उम्मीद किया जाएगा। निषेधात्मक शिक्षा क्या है, ये भी क्वेश्चन हमेशा तो नहीं आता, लेकिन कुछ परीक्षाओं में फंसा है, तो इससे उम्मीद है कि इसको आप तैयार कर सकते हैं इसका उत्तर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्रकृति की और लौटो से आपका क्या आशय है, ये क्वेश्चन बहुत ही कम आता है, इग्नोर कर दीजिएगा। प्रयोजनवाद क्या है, ये क्वेश्चन कभी कदार आता है तो थोड़ा पढ़ लेंगे इसके बारे में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक परिवर्तन क्या है, जो कि एक हज़ार एक सौ एक परसेंट मतलब कि हमेशा क्वेश्चन आता है, इस बार भी फंसेगा, नोट कर लीजिए। देखिए कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो परीक्षा में बार बार रिपीट होते हैं, ठीक है। फिर 2021 में भी ये सारा क्वेश्चन आया है, 22 में भी आया, 23 में भी आया, 24 में भी आपका आएगा ही आएगा, 23 और 24 में आया था, ठीक है, 25 26 में भी ये क्वेश्चन आता रहेगा, ठीक है। कुछ कॉमन क्वेश्चन होते हैं हमेशा फंसते हैं, ठीक है। तो जैसे सामाजिक परिवर्तन और ऊपर मैंने आपको भगवत गीता, वेदांत और दर्शन और शिक्षा, ये सब कॉमन क्वेश्चन जो कि हमेशा फंसेंगे, ठीक है, नोट कर लीजिए इनको। इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी जानकारी हम आपको भी दे देंगे। खंडबा में आ जाएँगे, खंडबा में आपको देखने को मिलेंगे लघु उत्तरीय क्वेश्चन, ठीक है। इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई है कि लघु उत्तरीय में हर एक क्वेश्चन का उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, उसके लिए कितने नंबर आपको दिए जाएँगे, ये पूरी जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत है। इसको पढ़ लीजिएगा, फिर क्वेश्चन का उत्तर देने बढ़िएगा, क्योंकि ये जो है बहुत ही ज़रूरी होता है आपको पढ़ लेना, क्योंकि आप इसी हिसाब से उत्तर देंगे तो आपका नंबर भी आपको पूरे मिल जाएँगे और आपके समय की भी बचत होगी। तो पहला प्रश्न है कि लघु उत्तरीय का दर्शन की शाखाएँ कौन-कौन सी हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए क्वेश्चन पेपर यानी कि प्रश्न पत्र का ही नाम है, दर्शन से जुड़े हैं, दर्शन है, इकोनॉमिक्स है, ठीक है, एजुकेशन है, तो सिंपल सी बात है कि दर्शन की शाखाएँ क्वेश्चन आएगा। ओके, उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि भगवत गीता के संदेश को संक्षेप में दीजिए। भगवत गीता भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, इससे संबंधित क्वेश्चन एक या दो आएँगे ही आएँगे। अभी ऊपर आपने देखा था भगवत गीता के बारे में बताइए भगवत गीता क्या है, और यहाँ पर क्वेश्चन है कि भगवत गीता के संदेश को संक्षेप में लिखिए। ये क्वेश्चन एक तो पक्का आएगा ही आएगा, वैसे भी ना भी आए ना भी आए तब भी आपको इसके बारे में जानकारी होनी होनी चाहिए, लेकिन क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है, नोट कर लीजिए इसको। उसके बाद अगला क्वेश्चन कि आधुनिक भारत में सांस्कृतिक विविधता की विवेचना कीजिए। ये भी क्वेश्चन हमेशा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, हमेशा आता है, यानी कि आधुनिक भारत यानी कि इस समय का जो भारत है उसमें बहुत सारे रीति रिवाज हैं, ठीक है, कल्चर है, उनमें बहुत सारी विविधता है, मतलब कि अलग-अलग चीज़ें हैं, बहुत सारे अलग-अलग रीति रिवाज हैं, ठीक है, अलग-अलग चीज़ें हैं, अलग-अलग कल्चर हैं लोग के, उनके बारे में क्वेश्चन है, ठीक है, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिए इसको भी, ठीक है, ये आएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन आप लोगों की समक्ष प्रस्तुत है कि मौलिक अधिकार से आप क्या समझते हैं, किन्हीं दो मौलिक अधिकारों पर प्रकाश डालिए। ये क्वेश्चन पॉलिटिकल साइंस से संबंधित है, लेकिन क्वेश्चन ये आपके परीक्षा में पिछले वर्ष भी पूछा गया है, कॉमन क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि सिर्फ पॉलिटिकल साइंस में ही आता है, ये question political science, education and sociology में पूछा जाता है। तो मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य, ये आप सभी को अगर आप देश में रहते तो आपको मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार, इन दोनों के बारे में पढ़ लीजिएगा कि हैं क्या और कौन-कौन से मौलिक कर्तव्य हैं और कौन-कौन से मौलिक अधिकार हैं। हालाँकि यहाँ पर दो मौलिक अधिकारों के बारे में लिखने के लिए बोला, ठीक है, तो आप दो ही का लिख देंगे, कोई बात नहीं, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। देखिए देखिए ऊपर मैंने आपको बताया था मौलिक अधिकार से जुड़ा क्वेश्चन, मौलिक अधिकार आएगा और मौलिक कर्तव्य आएगा। देखिए यहाँ नीचे क्वेश्चन है भी, ठीक है, कि नागरिकों के मौलिक कर्तव्य क्या होते हैं, यानी कि जो हमारा देश का संविधान है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, उसमें हर हर नागरिक के लिए कुछ, मतलब कि प्रत्येक नागरिक के लिए कुछ मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य बनाए गए, जिसमें वो इंसान जो बनाए गए उसके नियमानुसार कुछ भी कर सकता है, कहीं पर भी जा सकता है, उसको फॉलो करना उसको ज़रूरी है, ठीक है। तो कुछ मौलिक अधिकार हैं और कुछ मौलिक कर्तव्य हैं जिनके बारे में आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। आपके करीब करीब मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आठ से दस नंबर पक्के हो जाएँगे, ठीक है, मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य के बारे में तैयार कर लेंगे तो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि आर्थिक विकास में शिक्षा की क्या भूमिका होती है। आर्थिक विकास यानी कि इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट। देखिए, अगर आप किसी भी क्षेत्र में आर्थिक रूप से स्ट्रोंग होना चाह रहे हैं, मान लीजिए कि आपका जो बिजनेस है वो आपने शुरू किया था एक लाख रुपये से, ठीक है, आपने कोई बिजनेस स्टार्ट किया था एक लाख रुपये से, लेकिन किसी कारणवश से आप उसमें जो है एक लाख मतलब बिजनेस स्टार्ट कर लिया, लेकिन उसमें इनकम आपकी बहुत ही कम हो रही है, ठीक है, एक साल बीत गया आपको दस ही हज़ार भी इनकम नहीं हुई, ठीक है, या फिर और दो साल बीत गए अभी तब भी आप लोगों को दस हज़ार की इनकम नहीं हुई, ठीक है, तो वहाँ पर आपको आर्थिक जो मतलब कि जो एजुकेशन होती है उसका रोल बहुत होता है, क्योंकि अगर आपके पास अच्छा टैलेंट नहीं है, अच्छी शिक्षा नहीं है, तो आप अपने बिजनेस को, ठीक है, या फिर जो आपका आर्थिक विकास है वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपको शिक्षा ही नहीं, आपको मालूम ही नहीं कि हम अपने फैक्ट्री को, हम अपनी कंपनी को, हम अपने बिजनेस को कैसे प्रमोट करें, कैसे सुविधाएँ दें लोगों को, ठीक है, और कैसे हम उनको प्रोडक्ट सेल करें, तो आपको इनकी जान जानकारी नहीं होगी, तो आपका सिंपल सी बात है कि आपका आर्थिक विकास नहीं होगा। आर्थिक विकास का मतलब आपका रुपया पैसा आगे, जैसे एक लाख रुपये है आपके पास तो एक ही लाख रुपये और रह जाएगा, बढ़ेगा है ही नहीं। तो अगर आपको शिक्षा अच्छे से जानकारी है तो आपका जो है आर्थिक विकास बिल्कुल पॉसिबल है, ठीक है। तो इसी से जुड़ा क्वेश्चन है कि आर्थिक विकास में किसी बिजनेस में या फिर आर्थिक डेवलपमेंट में क्या रोल है, शिक्षा का बहुत बड़ा रोल है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप डिटेल में लिख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि जॉन डीवी का शैक्षिक दर्शन क्या है। सेम टू सेम क्वेश्चन आने की कोई गारंटी नहीं है, लेकिन अगर आपके पास समय है तो तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं इस प्रश्न को। अगला क्वेश्चन की सामाजिक गतिशीलता, सामाजिक गतिशीलता में शिक्षा की क्या भूमिका है, बहुत बड़ा रोल है शिक्षा का सामाजिक गतिशीलता में, ठीक है। और हर एक समाज में, हर एक समाज को आगे बढ़ाने के लिए शिक्षा का बहुत बड़ा योगदान है, वो चाहे कोई भी क्षेत्र हो। अगर आपके पास अच्छी शिक्षा नहीं, आप पढ़े लिखे नहीं हैं, या फिर आपके पास एक्स्ट्रा स्किल्स नहीं है, तो आपका जो बिजनेस है, जो आपका कंपनी है, या फिर आप जो भी कुछ कर रहे हैं, उसमें आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ठीक है। वो क्यों ना समाज हो, क्यों ना वो आपका परिवार ही हो, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा रोल है सामाजिक गतिशीलता में शिक्षा का, तो उसके बारे में लिखेंगे, एक भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब आ जाएंगे हम खंडसा की ओर, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तरीय, जिनको विस्तृत उत्तरीय बोला जाता है, ठीक है। तो सेम टू सेम इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई है कि भैया दीर्घ उत्तरीय जो प्रश्न है, इनका हर एक प्रश्न का उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे, ठीक है, और कितने क्वेश्चन करना है, पूरी जानकारी यहाँ पर लिखा है, आपको पढ़ जरूर लेना है, ठीक है। आप पेपर देने जाएंगे तो ऐसे ही लिखा होगा आपकी जब पेपर मिलेगा तो उसमें, ठीक है। तो पहला प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि स्वामी विवेकानंद के शैक्षिक विचारों पर प्रकाश डालिए। मतलब ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो हमारे देश के स्वतंत्रता संग्रामी स्वामी विवेकानंद जी थे, जिनका बहुत बड़ा योगदान रहा है देश के हर क्षेत्र में, तो इन्होंने शैक्षिक विचार यानी कि शिक्षा के क्या-क्या विचार बताए हैं कि जो शिक्षा होती है इसका आप यूटिलाइज कैसे कर सकते हैं, शिक्षा के अलग अलग विचार बताए हैं कि आप इस तरह शिक्षा को ले सकते हैं, ठीक है। ये शिक्षा के क्या क्या इन्होंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या यूज बताए हैं, शिक्षा के बारे में इन्होंने कुछ क्या कहा है, क्या विचार बताए हैं कि कैसे आप शिक्षा के माध्यम से आगे बढ़ सकते हैं। शिक्षा अगर आप देंगे तो आपका विकास तो होगा ही होगा, साथ ही समाज का विकास कर सकते हैं, साथ साथ में अपने बिजनेस का भी विकास कर सकते हैं, साथ साथ में अपने देश का भी विकास विकास कर सकते हैं, ठीक है। तो इनके बारे में इन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है, जो कि आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। उसके बाद अगला भी क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर का शिक्षा में क्या योगदान रहा है। तो बहुत बड़ा योगदान रहा है, सबसे ज़्यादा योगदान की बात करें तो बी आर अंबेडकर जी का ही रहा है, क्योंकि ये हैं फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि संविधान के जनक यही हैं। इन्होंने संविधान लिखा है, तो संविधान इन्होंने लिखा है तो इसमें उनका बहुत बड़ा योगदान है और साथ साथ में शिक्षा में भी बड़ा योगदान रहा है, क्योंकि इन्होंने शिक्षा को इतने ऊपर तक ले गए, शिक्षा को इतने ऊपर तक ले गए हैं जिससे आज लोग इनको पूजनीय पूजा करते हैं। अगर आप इनकी पुरानी हिस्ट्री पढ़ेंगे तो आपको जानकारी होगी कि ये ऐसे जात के थे बचपन में, मतलब बचपन में, मतलब कि ये ऐसे जात से बिलोंग करते थे। जब बचपन में जब स्कूल जाते थे ना, तो इनसे जो बच्चे होते थे, मतलब कि एक जैसे कि एक लाइन से चेयर, पहले तो मतलब कि एक पट्टी बिछा दी बिछा दी, मतलब कि पट्टी लगा दी जाती थी ज़मीन पे, उसी पे बैठते थे, ठीक है। लेकिन बच्चे क्या करते थे, इनको अपनी पट्टी पे नहीं बैठने देते थे। ये क्या करते थे, अपने घर से एक बोरी या फिर एक कुछ भी बैठने के लिए ले जाते थे, जो हर स्टूडेंट एक साथ बैठते थे और ये उनसे एक लाठी या फिर मैं बोल सकते हैं कि पाँच फुट दो फुट दूर ही बैठते थे, ठीक है। क्योंकि इनको लोग इस नज़र, क्योंकि ये ऐसे जात के थे कि लोग इनको छुआछूत वाली चीज़ें थी, इनको लोग छूना नहीं चाहते थे, इनको लोग देखना नहीं चाहते थे, ठीक है। तो ऐसी स्थिति थी, लेकिन इन्होंने ऐसा ऐसा मोड़ लाया, धीरे धीरे बड़े हुए इन्होंने शिक्षा और जाति को इतना ज़्यादा बढ़ावा दिया कि आजकल आप लोग देखते हैं कि बहुत ही कम जात के नाम पर लोग हर एक साथ, हर एक इंसान, हर एक स्टूडेंट एक साथ रहता हो, किसी भी जात का हो, किसी भी वर्ग का हो, किसी भी जात का हो, किसी भी धर्म का हो, ठीक है। तो इन्हें इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है शिक्षा के क्षेत्र में। बाकी आप डिटेल में ऐसे बना के भी लिख देंगे ना तो आपको पूरे नंबर दिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि रूसो के अनुसार प्रकृतिवाद क्या है। तो रूसो से जुड़ा क्वेश्चन एक आधा आ सकता है, नोट कर लीजिए, हमेशा नहीं आता लेकिन एक आधा आ सकता है। उसके बाद अगला है कि प्रोजन वादी दार्शनिक के रूप में जॉन डीवी का शैक्षिक दर्शन। तो डीवी के अनुसार डीवी का परिचय, जॉन डीवी का, और प्लस इनके शैक्षिक विचार, इनके बारे में थोड़ा पढ़ लीजिएगा, हो सकता है प्रश्न फंसी जाए, ठीक है, नोट कर लीजिए। ओके, तो इसी प्रकार का मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर आपको देखने को मिलेगा जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे, कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन भी आएंगे। मैं गारंटी नहीं ले रहा हूँ कि सारे के सारे क्वेश्चन यही आएंगे, ऐसे ही मॉडल पेपर आ जाएगा, पूरा का पूरा ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेगा, लेकिन मैं इतना विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि इस मॉडल पेपर में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं इन सभी का अगर आप अच्छे उत्तर तैयार कर लेते हैं तो जो पचहत्तर नंबर का पूर्णांक है, पचहत्तर नंबर का जो पेपर है, इसमें से आप लोग आसानी से आसानी से बोल रहा हूँ कि आप लोग पैंतीस से चालीस नंबर ला सकते हैं। पैंतीस से चालीस नंबर कम से कम की बात कर रहा हूँ, पैंतीस से चालीस नंबर आपके पक्के हो जाएंगे।
लेकिन इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चन दिए गए उनका उत्तर तैयार कर लेंगे। तो अगर सभी नहीं कर सकते तो जितने मैंने आपको बताया कि इनको तो आपको ज़रूर तैयार कर लेना, तो उनको तो आपको ज़रूर तैयार कर लेना, उनको आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर नहीं छोड़ना, उनको ज़रूर तैयार कर लेना। और इन सभी का उत्तर अभी के लिए बता दूं तो इनका उत्तर आप लोग इंटरनेट गूगल से सर्च करके पढ़ सकते हैं, वरना फ्रीज क्वेश्चन बैंक जब आप खरीद लेंगे तो उसमें पढ़ लीजिएगा। अगर कुछ भी नहीं है तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है, इन क्वेश्चनों को नोट कर लीजिए। हमारी जल्द ही क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो आने वाली है, उसमें हम क्वेश्चन भी आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करेंगे, उसका उत्तर भी नीचे होगा और साथ साथ में आपको पूरी पूरी पीडीएफ हम नोट्स दे देंगे, ठीक है, क्वेश्चन आंसर की। तो तैयारी कर लीजिएगा। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, जो कि ये सिर्फ काम success2u चैनल के माध्यम से किया जा सकता है और कहीं पॉसिबल नहीं है, इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हर सब्जेक्ट की तैयारी बेहतरीन तरीके से आपको इस चैनल के माध्यम से मिलेगी। जरा सा भी कोई कन्फ्यूजन है, कोई भी डाउट है तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम व्हाट्सएप का लिंक दिया गया है। बाकी आपका अपना ही चैनल है। मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।